दोस्तों स्वागत है आप सभी का Biharsamachars में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से।
बड़ी खबर में देखिए, बिहार के तीन जिलों को शानदार प्रदर्शन, ओवरऑल khagaria टॉप तो शिक्षा में shiekhpura और purnea ने मारी बाजी। जी हाँ, देखिए आकांक्षी जिलों में बिहार के तीन जिलों khagaria के साथ साथ shiekhpura, purnea ने शानदार प्रदर्शन किया है। जहां khagaria ने ओवरऑल पूरे देश में सबसे शानदार काम किया है, वहीं अन्य जिलों ने शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में शानदार प्रदर्शन किया है। इनके कार्यों को केंद्र सरकार ने भी सराहा है। अब इन्हें पुरस्कृत किया जाएगा। शिक्षा के क्षेत्र के पड़ोसी झारखंड के तीन जिलों ने भी अच्छा काम किया है। इस कैटेगरी में गिरिडीह को तीसरा स्थान है, जबकि बोकारो को चौथा स्थान और पूर्वी सिंहभूम को पांचवा स्थान मिला है। आपको बता दें कि हाल ही में नीति आयोग द्वारा देश भर के जिलों की जनवरी 2023 के चैंपियन ऑफ चेंज की डेल्टा रैंकिंग जारी की गई है। इसमें बिहार के आकांक्षी जिलों का जलवा रहा है। देश में ओवरऑल परफॉर्मेंस में khagaria जिला को पहला स्थान मिला है। इसने तमाम सेक्टरों में बेहतर कार्य किया है। बड़ी खबर में देखिए, ऑनलाइन आवेदन देकर अब 10 दिन में करा सकते हैं जमीन की मापी, बस देने होंगे इतने रुपए। देखिए बिहार में जमीन की मापी की समय सीमा निर्धारित कर दी गई है। ऑफलाइन या ऑनलाइन आवेदन प्राप्ति के 30 दिनों में निश्चित रूप से मापी कर दी जाएगी। साथ ही मापी की रिपोर्ट आवेदक को उपलब्ध करा दी जाएगी। ऑनलाइन आवेदक को ऑनलाइन और ऑफलाइन आवेदक को ऑफलाइन मापी रिपोर्ट उपलब्ध कराने की व्यवस्था की गई है। इससे आम लोगों को अपनी जमीन की मापी के लिए अंचल जाने की अनिवार्यता खत्म हो गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब घर बैठे किसान या रैयत ऑनलाइन आवेदन देकर जमीन की मापी करा पाएंगे। साथ ही भूमि मापी के लिए तत्काल बुकिंग की व्यवस्था भी की गई है। इसका शुल्क भी सामान्य मापी से अधिक रखा गया है। इस मापी के लिए अधिकतम 10 कार्य दिवस निर्धारित किया गया है। 20 मार्च को गजट प्रकाशन के साथ ही यह सुविधा पूरे राज्य में लागू हो गई है। जानकारी के लिए बता दें कि नई व्यवस्था में शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए मापी की अलग-अलग दर निर्धारित की गई है। शहरी क्षेत्र यानी नगर पंचायत, नगर परिषद और नगर निगम के लिए प्रति खेसरा हजार रुपये दर निर्धारित किया गया है। वहीं ग्रामीण क्षेत्र के लिए प्रति खेसरा मापी की दर पाँच सौ रुपये निर्धारित किया गया है। वहीं तत्काल मापी के लिए इसके दोगुना राशि देनी होगी। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के ग्रामीण इलाकों में बनेंगे फायर बूथ, आगजनी रोकने के लिए मिलेगी कई सुविधाएं। जी देखिए, बिहार में गर्मी बढ़ने के साथ ही आग लगने की घटनाएं बढ़ जाती है। ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए ग्रामीण इलाकों में फायर बूथ बनाया जाएगा। इसको लेकर आपदा प्रबंधन विभाग ने सभी जिलों और पंचायती राज विभाग को पत्र भेजा है ताकि आगजनी की घटना को तुरंत रोका जा सके। विभाग ने पत्र में कहा है कि फायर बूथ की स्थापना के बाद ग्रामीण इलाकों के लोगों को राहत मिलेगी। वहीं सभी जिलों को राहत बचाव के लिए जागरूकता अभियान भी चलाने का निर्देश दिया गया है।
बड़ी खबर में देखिए, बिहार दिवस में बिहार के विकास के लिए Nitish Kumar ने मांगा सबका सहयोग, बोले मिलकर रहेंगे तो आगे बढ़ेंगे। यह देखिए, मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बिहार के विकास के लिए सबका सहयोग मांगा है। उन्होंने कहा कि हम सब मिलकर रहेंगे तो आगे बढ़ेंगे। उन्होंने तमाम राजनीतिक पार्टियों के नेताओं से आग्रह किया कि पार्टी से ऊपर उठकर बिहार के विकास के लिए हम सबको काम करना है। बिहार दिवस के मौके पर पटना के गांधी मैदान में आयोजित राजकीय समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि बिहार आगे बढ़ रहा है, लेकिन देश की चाल से अभी बहुत पीछे है। देश की प्रति व्यक्ति आय करीब डेढ़ लाख रुपया है, जबकि बिहार में प्रति व्यक्ति आय अभी भी पचास हजार के आसपास है। उन्होंने कहा कि यह फासला लगभग तीन गुना है और इसे खत्म करने के लिए बिहार को विशेष दर्जे की जरूरत है। साथ ही मुख्यमंत्री ने कहा कि बिहार एक ऐतिहासिक जगह है, इसका इतिहास गौरवशाली है। बिहार ने देश और दुनिया को बहुत कुछ दिया है। बिहार धर्मों का उद्गम स्थल है। यह बुद्ध के ज्ञान की भूमि है। यह महावीर की जन्मभूमि है। यह गुरु गोविंद सिंह की भी जन्मस्थली है। मुख्यमंत्री ने कहा कि बिहार सूफी संतों की भी जमीन है। उन्होंने मनेर शरीफ और बिहार शरीफ का जिक्र करते हुए कहा कि बिहार में हर धर्म और संप्रदाय के लिए हमेशा जगह रहा है। मैं आप सभी से कहना चाहता हूं कि आपस में मिलकर रहिए, शांति बनाए रखिए। कुछ लोग दंगा फसाद कराएंगे, उनका तो काम ही वही है, लेकिन हमें एकजुट रहना है। बड़ी खबर में देखिए, महंगी होने वाली है बिहार में बिजली, जाने टैरिफ में कितने फीसदी तक होगी बढ़ोतरी। क्या देखिए, बिहार के बिजली उपभोक्ताओं को झटका लगने वाला है। गुरुवार को बिजली की नई दरों का ऐलान किया जाएगा। बिहार विद्युत विनियामक आयोग के आधिकारिक सूत्रों की माने तो इस बार बिजली की दरों को बढ़ाने का फैसला हो सकता है। आयोग की ओर से नई दरों के निर्धारण को लेकर सुनवाई पूरी कर ली गई है। अब नई दरों की घोषणा होगी। बताया जा रहा है कि इस बार बिजली के दामों में चालीस फीसदी तक बढ़ोतरी हो सकती है। बड़ी खबर में देखिए, इकतीस मार्च तक नहीं रहेगी कोई छुट्टी, रविवार को भी खुले रहेंगे बैंक, आरबीआई ने जारी किया ये आदेश। जी हाँ देखिए, देश के सभी बैंकों के ब्रांच इस बार रविवार को भी ओपन रहेंगे। इसको लेकर आरबीआई ने आदेश भी जारी कर दिया है। इस आदेश में कहा गया कि देश के सभी बैंकों को ब्रांच फाइनेंशियल ईयर खत्म होने तक यानी इकतीस मार्च तक खुले रहेंगे। इसके बाद दो दिन यानी एक और दो अप्रैल को बैंकों में कामकाज नहीं होगा। दरअसल आरबीआई ने कहा कि इकतीस मार्च को फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस तेईस खत्म हो जाएगा। सरकार से जुड़े सभी ट्रांजैक्शन इस तारीख तक सेटल हो जाने चाहिए। ऐसे में आरबीआई ने कहा कि नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर और real time gross settlement system के जरिए होने वाले ट्रांजैक्शन इकतीस मार्च को रात बारह बजे तक जारी रहेंगे। हालांकि ग्राहकों के लिए इस दिन बैंकों में कामकाज नहीं होगा, लेकिन बैंक ब्रांच में चेक जमा हो सकेंगे। साथ ही इस दिन ऑनलाइन बैंकिंग को भी खुला रखा जाएगा।
बड़ी खबर में देखिए, बिहार दिवस के दिन सीएम नीतीश ने दिया बड़ा तोहफा, इतने हजार पदों पर होगी शिक्षकों की बहाली। जी देखिए, बिहार में अगर शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपके लिए एक अच्छी खबर है। सात हजार नए पदों पर सरकार ने शिक्षकों की नियुक्ति करने जा रही है। बता दें कि सीएम Nitish Kumar की अध्यक्षता में हुई राज्य कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया है। नीतीश कैबिनेट ने शिक्षकों के सात हजार नए पदों के सृजन के लिए मंजूरी दे दी है। इन्हीं शिक्षकों के लिए विशेष बच्चों यानी दिव्यांगों को पढ़ाने के लिए बहाली करनी है। शिक्षा विभाग जल्द ही इसकी नियुक्ति के लिए आगे की कार्रवाई करेगी। वहीं बड़ी खबर में देखिए, स्वास्थ्य विभाग में डेढ़ लाख से अधिक पदों पर होगी बहाली, इन्हीं जिलों में खुलेंगे मेडिकल कॉलेज, तेजस्वी यादव का ऐलान। जय देखिए, बिहार में स्वास्थ्य सुविधा में सुधार को लेकर राज्य के स्वास्थ्य मंत्री सह उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव काफी तत्पर दिख रहे हैं। अब इसी के तहत उन्होंने बिहार विधानसभा में अपने विभागीय बजट भाषण में बड़ा ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा कि राज्य के अंदर supaul, munger और गोपालगंज में नए मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे। इसके साथ ही स्वास्थ्य विभाग में बम्पर भर्तियां होगी। सदन में बोलते हुए उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा कि अब बिहार के जिलों में ही लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा मिलेगी, जिससे अब उन्हें बेहतर इलाज के लिए patna नहीं आना पड़ेगा। राज्य के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा कि स्वास्थ्य विभाग में जल्द ही एक लाख साठ हजार नई नियुक्तियां होगी। साथ ही आठ हजार पद सृजित किए गए हैं। इसके अलावा आशा कर्मी के मानदेय बढ़ाने को लेकर भी विचार किया जा रहा है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में मौसम ने फिर बदली करवट, चार डिग्री तक बढ़ा तापमान, जाने कैसा रहेगा आज का मौसम। जय देखिए, बिहार में मौसम ने एक बार फिर से करवट बदली है। प्रदेश के उच्चतम तापमान में एक बार फिर से बढ़ोतरी शुरू हो गई है। अगले चार दिन इससे वृद्धि होती रहेगी। मंगलवार तक प्रदेश का उच्चतम तापमान तेईस डिग्री सेल्सियस से काफ़ी कम था। बुधवार को यह तीस डिग्री सेल्सियस के पार कर गया है। हालांकि तापमान अभी भी सामान्य से नीचे है। इससे किसानों के लिए राहत की बात है। अगले चार दिनों तक मौसम एकदम शुष्क रहेगा। ओलावृष्टि की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के शिक्षकों को दूसरे लॉकडाउन की अवधि का मिलेगा मेहनताना, शिक्षा विभाग ने जारी किया राशि। जब देखिए, बिहार में उत्क्रमित उच्च विद्यालयों में पढ़ा रहे चार हजार पचास अतिथि शिक्षकों को दूसरे लॉकडाउन अवधि के पारिश्रमिक का भुगतान किया जाएगा। इन अतिथि शिक्षकों को बाईस दशमलव पचहत्तर करोड़ रुपए का भुगतान किया जाना है। शिक्षा विभाग ने करीब डेढ़ साल बाद अब जाकर उनके पारिश्रमिक भुगतान के लिए राशि स्वीकृत की है। शिक्षा विभाग से मिली आधिकारिक जानकारी के मुताबिक चार हजार से अधिक इन अतिथि शिक्षकों का कोविड नाइन्टीन के दूसरे लॉकडाउन की अवधि एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से ग्यारह जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक पारिश्रमिक का भुगतान किया जाना है। इस अवधि के पारिश्रमिक भुगतान के लिए शिक्षकों ने उच्च न्यायालय patna में याचिका दाखिल की थी। इस संदर्भ में बारह जनवरी को एक न्यायादेश से पारित किया गया था, जिसमें भुगतान का आदेश दिया गया था।
अगली खबर में देखिए, बिहार में चार फीसदी बढ़ेगी न्यूनतम मजदूरी, तीन करोड़ मजदूरों को होगा लाभ, जानिए अब कितनी मिलेगी दिहाड़ी। जब देखिए, बिहार में न्यूनतम मजदूरी दर में चार फीसदी की वृद्धि होगी। इससे बिहार के कामगारों को पंद्रह से तेईस रुपये रोजाना का लाभ होगा। श्रम संसाधन विभाग में न्यूनतम मजदूरी दर तय करने की कवायद जोरों पर है। नई दर आगामी एक अप्रैल से लागू होगा, जिसका लाभ तीन करोड़ कामगारों को होगा। आपको बता दें कि सामान्य कार्य के नियोजनों में काम करने वाले अकुशल श्रेणी के मजदूरों को अभी तीन सौ तिहत्तर रुपये रोजाना मिल रहे हैं। इसमें पंद्रह रुपये की वृद्धि होगी, जबकि अति कुशल श्रमिकों को पाँच सौ सतहत्तर रुपये रोजाना में तेईस रुपये की वृद्धि होगी। गौरतलब है कि एक साल में दो बार न्यूनतम मजदूरी तय होती है। इसके तहत एक अप्रैल व एक अक्टूबर से हर साल न्यूनतम मजदूरी दर तय होती है। विभाग ने कहा है कि न्यूनतम मजदूरी दर तय करने के पीछे सरकार की सोच है कि लोगों को इस राशि से कम पैसा नहीं मिले। अगर कोई नियोजक इस राशि से कम पैसे में काम करवाता है तो संबंधित व्यक्ति प्रखंड के श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी या पटना में नियोजित भवन में अवस्थित श्रम संसाधन मुख्यालय में आवेदन दे सकते हैं। में देखिए, गणित और विज्ञान में तेज होंगे बिहार के सरकारी स्कूल के बच्चे, आईआईटी पटना में शिक्षकों को मिलेगी ट्रेनिंग। जी देखिए, बिहार के सरकारी स्कूलों के बच्चे को गणित व विज्ञान में मेधावी बनाने के लिए आईआईटी पटना ट्रेनिंग देगा। आईआईटी पटना सबसे पहले गणित व विज्ञान के शिक्षकों को ट्रेनिंग देगा। ट्रेनिंग अलग अलग चरणों में संपन्न होगा। इसके बाद आईआईटी पटना विभिन्न टैलेंट सर्च एग्जाम, विज्ञान प्रदर्शनी, ओलंपियाड में बेहतर प्रदर्शन करने वाले स्टूडेंट को प्रशिक्षित करेगा, ताकि बच्चे साइंस के प्रति शुरू से ही अपनी रुचि बनाए रखें। इसके लिए राज्य सरकार आईआईटी पटना को फंड मुहैया कराएगा। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। अप्रैल में रोड मैप तैयार कर लिया जाएगा। खबर में देखिए, बिहार में इन महिलाओं को पुलिस भर्ती के हाइट में मिलेगी छूट, जानिए 160 सेंटीमीटर की जगह क्या होगी न्यूनतम ऊंचाई। देखिए, Bihar Police अवर सेवा आयोग के तहत पुलिस अवर निरीक्षक, दारोगा और प्राक्ष अवर निरीक्षक की नियुक्ति में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अत्यंत पिछड़े वर्ग की महिलाओं को ऊंचाई में छूट मिलेगी। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने सोमवार को विधानसभा में इसकी घोषणा की है। उन्होंने कहा कि अनुसूचित जाति, जनजाति व अत्यंत पिछड़ा वर्ग की महिलाओं में निर्धारित 155 सेंटीमीटर न्यूनतम ऊंचाई की सीमा पर सरकार तत्काल गौर करेगी। भाजपा के नंदकिशोर यादव ने सरकार से पूछा था कि Bihar Police अवर सेवा आयोग की मुख्य परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा में सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर तथा अत्यंत पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के पुरुषों के लिए सामान्य वर्ग की ऊंचाई से पाँच सेंटीमीटर कम यानी न्यूनतम ऊंचाई 160 सेंटीमीटर निर्धारित है। साथ ही सभी वर्गों की महिलाओं अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई 155 सेंटीमीटर निर्धारित की गई है। यादव का कहना था कि सामान्य वर्ग की महिलाओं को 10 सेंटीमीटर ऊंचाई की छूट पुरुषों की तुलना में दी गई है, तो एससी, एसटी व ईबीसी के महिलाओं को उनके वर्ग के पुरुषों की 160 सेंटीमीटर की तुलना में 150 सेंटीमीटर क्यों छूट नहीं दी जा रही है। इसके जवाब में मुख्यमंत्री ने स्पष्ट किया कि वह इस मामले पर तत्काल गौर करेंगे और आगे की कार्रवाई की जाएगी।
आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।